हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Baba Fabricators में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते होंगे कि मैं फैब्रिकेशन संबंधित वीडियो बनाता रहता हूं। अगला वीडियो में मैंने आपको बताया था टाटा जीसी सीट के बारे में, और इस बार मैं बताऊंगा उससे भी बेहतरीन सीट। अगर आप टाटा जीसी सीट लेना पसंद करते हैं तो आज मैं ऐसा जीसी सीट के बारे में बताऊँगा, जीसी सीट से भी बेहतर, जीसी सीट का भी बाप ऐसी सीट के बारे में आज मैं आपको बताऊँगा, जिसको देखने के बाद आप शायद इसके दीवाने हो जाएंगे और टाटा जीसी सीट या फिर अन्य किसी प्रकार के जीसी सीट को लेना आप नहीं चाहेंगे, सिर्फ लेंगे तो pronto. जी हाँ, pronto. Pronto एक ऐसी कंपनी है जिसने ऐसा सीट बनाया है, ऐसा जिसे देख के आप आश्चर्यचकित हो जाएंगे। इस नए मॉडल का लुक देख के आप शायद आप इसे ही लेना पसंद करेंगे। तो चलिए बताते हैं उसके कुछ नए फीचर के बारे में, और अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए इसके फीचर के बारे में शुरू करते हैं। तो फर्स्ट में बात किया जाए तो नए लुक के नए ज़माने का डिजिटल लुक। जी हाँ, अगर आप देखें टाटा सीट जीसी सीट तो ये पुराने ज़माने का टीन स्टाइल का लुक देता है, लेकिन pronto एक ऐसा कंपनी वाला लुक है जिसे आप एकदम दीवार, प्लेन दीवार की तरह लुक दे सकते हैं, एकदम नए फीचर के साथ मिलती है। बात की जाए दूसरा फीचर के बारे में तो तापरोधी। जैसे कि आप देखते होंगे टाटा जीसी सीट अगर गर्मी के दिन में बहुत ही ज़्यादा गर्म हो जाती है या ठंडे के दिन में बहुत ज़्यादा ठंडी हो जाती है, और बरसात में उसके अंदर से पानी अंदर से रिसने लगती है हल्का हल्का। लेकिन pronto की बात की जाए तो इसमें ऐसा कोई टेंशन नहीं है। अगर आपका बाहर में पूरा गर्मी भी दे रहा है तो अंदर में आपको नेचुरल फील कराएगा, कोई टेंशन नहीं। अब बात किया जाए तीसरे नंबर की मजबूती की, तो मजबूती में pronto बेहतर है क्योंकि इसके दोनों तरफ से टीन सीट होता है और बीच में कुशन होता है, जिसके कारण ये टाटा जीसी सीट या अन्य जीसी सीट के मुकाबले ज़्यादा मजबूत होती है। अगर आप देखें तो टाटा जीसी सीट में कोई चढ़े या अन्य जीसी सीट में तो वो लपने लगता है, लेकिन pronto में ऐसा कोई नहीं है। अगर टाटा जीसी सीट में एक आदमी चढ़े तो वो लप सकता है, लेकिन pronto में अगर पांच आदमी भी चढ़ जाए तो ये लपने का कोई डर नहीं है, मुड़ने का कोई डर नहीं है। अब बात किया जाए चौथे नंबर की, छत के दीवार के लिए ये उपयुक्त है। अगर इसे आप छत में लगा सकते हैं, घर की दीवार में लगा सकते हैं, या फिर नए लुक के सीमेंट डिज़ाइन के साथ ये प्राप्त होती है, जिसके कारण आप कहीं भी इसको लगा सकते हैं, वो भी जल्दी में। अगर आपको फास्टेड काम करना है तो ये सबसे बेहतर होगा। बात की जाए पाँचवें नंबर की, तो ये छत, दीवार, सीमेंट सभी लुक में पाए जाते हैं। छठे नंबर की बात किया जाए तो ये इंटरलेक लुक देता है, जिसके कारण आप सबसे बेस्ट मान सकते हैं। और इसकी खासियत ये है कि अगर आप घर के मिस्त्री हो या फिर अन्य कोई मिस्त्री जो वेल्डिंग का काम करते हैं, वे भी इसका काम बेहतरीन रूप से कर सकते हैं। ये इतनी आसानी से उपयोग हो ही जाती है कि कोई भी कारीगर इसको आसानी से घर में लगा सकता है। pronto सीट को लगाने के लिए नो कंपनी बेस्ट वर्कर्स, इसके लिए तो हमारे वेल्डर कारीगर भाई लोग ही काफ़ी है। इसे बहुत ही आसानी से हमारे वेल्डर कारीगर भाई लोग लगा सकते हैं।
बात किया जाए सातवें फीचर की तो ये है भूकंप रोधी। जी हाँ, अगर आप टाटा जीसी सीट को देखें या फिर अन्य जीसी सीट को, मैं टाटा जीसी सीट की बुराई नहीं कर रहा, लेकिन उसके भी ज़्यादा बेहतरीन प्रोंटो के बारे में बता रहा हूँ। अगर देखा जाए भूकंप आ जाए तो टाटा जीसी सीट क्या हो सकती है, इधर उधर हिल सकती है और इधर उधर मुड़ सकती है। लेकिन प्रोंटो की बात किया जाए तो इसमें इंटरनल लुक होता है, इसमें जॉइंटेबल लुक होता है, जिसमें जॉइंट किया जा सकता है आसानी से, जिसके कारण ये भूकंप रोधी होता है। भूकंप में भी इसका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता है, ऐसी इसे बनाया ही गया है। इसलिए आप चाहे तो इसको आसानी से प्राप्त कर सकते हैं, ले सकते हैं। बात किया जाए आठवें खासियत के बारे में तो आप देखते होंगे कि टीन सीट बरसात के मौसम में अक्सर छेद की जगह से रिसने लगती है या फिर पानी आने लगती है और या जंग लगना स्टार्ट हो जाती है। लेकिन ये ऐसा प्रोंटो के साथ नहीं होता क्योंकि यह है जंग रोधी, जिसके कारण इसमें कोई जंग नहीं लगता और बरसात में आपको कोई टेंशन नहीं देती, इसलिए यह सबसे बेहतर। और बात किया जाए कि आंधी तूफान जब आती है तो प्रोंटो भारी होने के कारण नहीं उड़ पाती है, लेकिन अन्य जीसी सीट हल्के होने के कारण कहीं से मुड़ सकती है, कहीं से आसानी से हवा में उड़ सकती है। लेकिन प्रोंटो सबसे बेहतर है, ये आंधी तूफान का भी आसानी से सामना कर सकती है। बात किया जाए अगले खासियत के बारे में तो आप देखते होंगे कि टाटा जीसी सीट या अन्य जीसी सीट कुछ सालों के बाद जंग लगने के कारण बहुत ही ज़्यादा ख़राब दिखाई देती है, पीला दिखाई देने लगती है। लेकिन प्रोंटो एक ऐसा सीट है जिसमें ना तो जंग लगती है और ना ही इसका कलर कभी उड़ता है, जिसके कारण ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देती है। आपके घर में सालों साल तक वही रंग लगे लगे रहेगा, जिसके कारण आपका घर खूबसूरत लगेगा और लोग आपके घरों को देखना पसंद करेंगे। तो जी हाँ, आप लेना किसे चाहेंगे? प्रोंटो को, जो है सबसे बेहतर। अगर बात किया जाए अगला खासियत के बारे में, जो है दसवां खासियत, तो ये महंगा नहीं है। अगर देखा जाए कुछ, कुछ तो महंगा है, लेकिन ये सबसे बेहतर भी है। अगर तुलना किया जाए इसके कॉस्ट के बारे में तो आप देखेंगे कि इसमें मटेरियल कम लगेगा, जिसके कारण महंगाई दोनों में समान हो सकती है। इसलिए आप लेना चाहें तो प्रोंटो ले, जो सबसे बेहतर है। और इसके बारे में अगर आपको लेना है तो सारा डिटेल्स में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जिसके कारण आप ले सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका सारा डिटेल्स दे दूंगा, जिसके कारण आप आसानी से ले सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको कैसा लगा इस वीडियो के बारे में तो कमेंट में बताएं, और अगर आपको कोई तरह की समस्या है तो कमेंट बॉक्स में पूछें, जिसके कारण मैं आपका मदद कर सकूं। वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, दूसरों के साथ शेयर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।